असलाम आलेकुम चैनल जाय कदिली छह में आज हमने बनाई है यह वनपोट बिरियानी दम बिरियानी बनाई है और हमने यह अलग से चावल भी नहीं उबाले हैं और कितनी लाजवाब यह हमारी बिरियानी हुई है तियार तो इसको जानने के लिए देखें यह पूरी वीडि बहुत ही आसान है मार्किट में आए दी न्यू न्यू प्रोडेक्ट लॉंच होते रहते हैं लेकिन हम उनकी तरफ दिहान ही नहीं देते हैं अपना जो डेली का जो रूटिंग है बस उस तरफ ही लगे रहते हैं लेकिन यह इलेक्ट्रिक प्रेशर कूकर थोड़ा हटके है उस में से और इसके अंदर ताम जाम बहुत ही कम है जिनको अपने किचन के अंदर बहुत ज्यादा ताम जाम नहीं चाहिए उनके लिए यह बहुत ही यूसफुल है तो मैं आप से कहूंगी कि आप इसको लें तो अच्छा है इसको ओपरेट करना भी बहुत इजी है और इस इसके अंदर एक बहतरी सा पोट है बहुत ही हसीन दिख रहा है यह पॉट यह पांच लिटर की केपिसिटी वाला पॉट है यह देखें हम इसके अंदर ही तियार करेंगे अपनी बिरियानी तो इसके लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं अपने चिकन को कर लेते हैं मैरिनेट चार सो गिरम चिकन लिया है हमने हाफ टीस्पून रेड चिली है और हाफ टीस्पून ही धन्या पाउडर है और हाफ टीस्पून हमने नमक लिया है अभी हमने सिरिफ चिकन का नमक लिया है और इसमें डाल देते हैं एक चमच लसन का पेस्ट और एक ही चमच डालेंगे हम इ इसमें डालेंगे सबसे में जो है यह हमारा बिर्यानी मसाला पाउडर है इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा एक बड़े साइज की प्यास है यह आप तल के किचन में ज़रूर रखें हम यह दो मिडियम साइज के टमाटर जो बस यह है वो टमाटर एक इंगरेडियंट यह है जो हमारे चावलों को गलाएगा और दूसरा इंगरेडियंट है यह हमारे पास दही जिसको हमने ग्रैंडर मे गुमा लिया है हम यह द आस डही डाल दे ल है इतने चिकन के अंधर हम Поногड़ सकते हैं तो चोड़ सकते हैं चितने हमोरे चिकन मेरीमेट हो रहा है इतने आपको इसकी प्रिसेट मेन्यू के बारे में बता देती Cathedic इसमें कुन-कुन से options हैं, यह कोई normal rice cooker नहीं है, यह multi-purpose cooker है, आप इसमें डाल, चावल से लेके non-wage तक सब बना सकते हैं, different different recipe के लिए इसमें अलग-अलग cooking options हैं, जैसा के rice, डाल, चना, सांबर, gravy, पॉंगल, ठीचडी, इडिली, और यह सोटे, इसमें आप कोई भी चीज अ बटन और किसी भी तरीके का पुलाओ, वेज पुलाओ या फिर चिकन मटन पुलाओ भी बना सकते हैं, जैसे हमारे गैस में slow, medium, high होता है, इसी तरह इसमें टेस, यानि quick, medium और strong है, quick में आपका 5 मिनट में या बहुत जल्दी त्यार हो जाएगा, medium में आपका medium के जैसा ही है strong आपको जब जरूरत पड़ेगी, जैसे नहरी वगएरा बना रहे हैं, या फिर हलीम या जो चीज़ आपको slow, slow cook करनी है, यह options आपको जब चाहिएगा, यह है manual बटन, आप इसमें से कोई भी option choose नहीं करना चाहते हैं, और सिरिफ अपनी मर्जी से cook करना चाहते हैं, तो यह है उसके लिए, बस फटा फट से करते हैं, अपने रेसिंग पी तयार, तो मैं इसको plug-in कर देती हूँ, यह देखें, मैंने इसको 2 गंटे के लिए छोड़ दिया था, मैंने इसको, तो बस यह पकने के लिए है तयार, इसी के साथ मैंने यह white rice लिया है, long rice लिया है, और इसक कच्छे ही चावल हैं, तो फटा फट बनाते हैं इनको, इसको on करते हैं, सोटे वाले बटन को प्रेस करते हैं, 30 सेकंड लगेंगे, इस पोर्ट को warm होने के लिए, यह हम पूरा मैरिनेट किया हुआ चिकन, इसके अंदर शिफ्ट कर देंगे, मैरिनेशन में आप चिकन को ज दो कप चावल, यह अच्छे से फैला देते हैं हम इसमें, चिकन का नमक चिकन में है, हम सिरिफ चावल का नमक डालेंगे, वन एन हाफ टी स्पून डालेंगे, जिस कप से नापके हमने चावल लिये हैं, बिल्कुल उसी से नापके हम यह पानी लेंगे, बस हम इतना ही पान लेंगे जितने हमारे चावल हैं इसकी लिड से इसको कवर कर देते हैं और इसके कुकिंग ऑप्शन सेट करते हैं जब आप कुकिंग स्टार्ट करें यह जो नोब है यह आपकी इस तरह से पीछे रहनी चाहिए यू नहीं रहनी चाहिए पूरी स्टीम से बाहर आ जाएगी त लेकिन मैं इसको मिडियम पर ही बनाओंगी और 15 मिनट में त्यार हो जाएगी हमारी यह दम बिरियानी इसमें 10 मिन्ट रह गई है और इसी तरह से देखें आभी इसमें 9 मिन्ट रह गई हैं कुकिंग टाइम ओबर होने के बाद इसमें आती है तीन बीब के आवाज जो के आ अपना खाना अभी नहीं खा रहे हैं तो कीप वर्म वाला बटन स्लेक्ट कर लें ताके आपको खाना रहे गरम अब यह आपका खाना जब तक गरम रहेगा जब तक आप यह कीप वर्म कैंसिल नहीं करते हैं और इसी ऑप्शन पर जाके आप अपना दूसरा खाना भी गरम क चोड़ते हैं और यह देखें कितना सारा भी इसमें प्रेशर है तो इसी प्रेशर में रहने देते हैं बियानी मिलेगी हमें सॉफ्ट और यह है टीले टाइमर इसको आपको तब यूज करना है जब पूरी तियारी कर लें और अपना खाना या चावल जिकन मटन सबजी जो भ गहर में आएंगे तो आपको खाना मिलेगा एकदम से गर्मा गरम पांच मिनट हो गई है हमने इसको कीप वह हम पे चोड़ गया था अब हम इसको करते हैं कैंसित क्योंकि बियानी क्या रही है बहुत ही लाजवाब खुश्बू तो बस अब हम इसको खोल लेते हैं और इसक नहीं लाजवाब दिख रही है हमारी बियानी यह हमारे पास है क्वार्टर टीजफून केवड़ा वॉर्टर दो से तीन पिंच हमने फूट का ड़र लिया है तो बस इसमें डालते हैं सरासी यह तली हुई प्यास जो उपर से दिखे बहुत ही लाजवाब यह डाल देते है कलर अभी डाला है इसलिए हम इसको 10 सेकंड के लिए ढख देते हैं इसके ओपर यह देखे रवड गिलफ्स यह भी आपको इसी कूकर के साथ मिलेंगे तो हम यह अपना पोर्ट इसमें से निकाल लेते हैं बहुत ही लाजवाब हमारी यह दम बिरियानी हुई है एक दम से त बोश्ट देखें कितने अच्छे से गल गया है आप भी यह कोकर पर्चेस करना चाहते हैं तो इसका प्राइज और इसका पर्चेस लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और यह देखें चिकन से यह बोन से अलग हो रहा है कितना लाजवाब तियार और भी ज्यादा अट्रैक्टिव जरूर बनाएं हमारे तरीके से बनाएं जाय का दिल्ली च्छे के तरीके से जरूर बनाएं हमसे जुड़ा हमारी होसलावजाई हमारे चैनल को सब्सक्राइब और हमारी डीश को लाइक करना आप बिल्कुल नहीं भूलिएगा अल्ला पर अल्ला हमारी होसी.